इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Keya Seth aromatherapy neutral thyme और कैमोमाइल चिकित्सीय आवश्यक तेल पेट की परेशानियों को शांत कर सकता है। यह विशेष रूप से पेट की ऐंठन, भूख न लगना और आंतों की गैस गैस्ट्राइटिस और पेट फूलने के इलाज के लिए तैयार किया गया है। इसमें आवश्यक तेल होते हैं। तुलसी और कैमोमाइल में आंत को साफ करने के लिए एंटीसेप्टिक क्रिया होती है। थाइम और लवेंडर उत्तेजक पेट और पाचक होते हैं। नींबू और लेमनग्रास अपच और गैस्ट्राइटिस से राहत दिलाने में मदद करते हैं। लौंग और जिरेनियम उल्टी आंतों की ऐंठन और अपच के खिलाफ बहुत प्रभावी हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये तेल टॉनिक, उत्तेजक, पेटवर्धक और पाचक है जो गैस्ट्रिटिस, एंट्रोकोलाइटिस और मुंह के छाले से राहत देता है। दो, यह एक टॉनिक, उत्तेजक और पेट संबंधी वातनाशक है जो अपच और गैस्ट्राइटिस से राहत दिलाने में मदद करता है। तीन, ये तेल पाचन तंत्र के लिए फायदेमंद है और जकड़न की क्रिया को कम करके हवा से राहत दिलाने के लिए प्रसिद्ध है। चार, ये यात्रा संबंधी बीमारी और मतली के लिए भी अत्यधिक प्रभावी है और सांसों की दुर्गंध से निपटने में मदद करता है। पाँच, ये लीवर की समस्याओं, पीलिया के साथ साथ जननांग मूत्र पथ के विकारों में भी सहायक है। छह, यह मूत्र प्रणाली पर एक एंटीसेप्टिक प्रभाव भी डालता है और सिस्टिटिस और मूत्रमार्गशोथ में मदद करता है। सात, उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। आठ, सीधी धूप से दूर ठंडी और सूखी जगह पर स्टोर करें। नौ, बच्चों की पहुंच से दूर रखें।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।